नमस्कार, दिन भर के अंतर्राष्ट्रीय खबरों पर आपका स्वागत है। इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स की बात की जाए तो भारतीय कंपनीज के ऊपर सैंक्शंस लगाने वाला जापान अब भारत के अंदर बहुत सारी इन्वेस्टमेंट करने की तैयारी में है। जापान लगातार भारत की अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट के साथ बातचीत कर रहा है ताकि वो भारत से मोटी कमाई कर सकें। वहीं दूसरी तरफ जापान लगातार यूरोपियन यूनियन के साथ मीटिंग्स पे मीटिंग कर रहा है ताकि एक इंपॉर्टेंट डिफेंस पैक्ट भी साइन किया जा सके। वहीं भारत के कश्मीर पर हो रहे आतंकी हमलों के पीछे पाकिस्तान कारण है, लेकिन पाकिस्तान के पीछे पूरा सपोर्ट चीन का है। इस पर कई बड़ी रिपोर्ट्स ने खुलासा किया है। वहीं भारत और रूस मिलकर के एक लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट करने वाले हैं, जिससे दोनों ही देशों को काफी ज्यादा मिलिट्री सपोर्ट मिलेगा। आज के इस वीडियो में China, Pakistan, India, European Union, Japan, UAE, Saudi Arabia से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल न्यूज पर से जुड़ी हुई अंतर्राष्ट्रीय खबरें हम आपको बताने वाले हैं। यदि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले और इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो जापान की जानी मानी कंपनी मेरुबानी कॉर्पोरेशन, जिसके अंडर में करीब चार सौ तिरसठ कंपनीज आती हैं, ये अब Uttar Pradesh में काफी बड़ा और next generation industrial park develop करना चाहते हैं। यानी कि भारत के अंदर एक भारी इन्वेस्टमेंट लेकर के आएंगे और भारत से मोटा मुनाफा कमाया जाएगा। ये ऑर्गेनाइजेशन आज दुनिया के करीब पैंसठ देशों के अंदर अपने अलग अलग बिजनेस ऑपरेट करती है। उनके रिलायबिलिटी एंड सपोर्ट बॉडीज हैं जेका जैसी बॉडीज, जिसे हम Japanese international cooperation agency के नाम से जानते हैं, और ये भारत के अंदर मल्टीपल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के अंदर ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं। यहाँ पर directly Japanese government ministry of economic की तरफ से यूपी गवर्नमेंट के सामने इस प्रपोजल को रखा जा चुका है और कंपनी की ये पहली इन्वेस्टमेंट नहीं होगी। इससे पहले कंपनी ने कर्नाटक के अंदर ऑलरेडी ऐसे पार्क को सेटअप करने के लिए करीब दस हजार करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट का प्रपोजल रख दिया और यहाँ पर करीब चालीस हजार लोगों को नौकरियां दी जाएंगी। और इससे पहले गुजरात के अंदर ऐसा ही एक industrial park develop किया जा चुका है और अब एक नए पार्क बनाने की तैयारी की जा रही है। आपके हिसाब से जापान को हमें परमिशन देनी चाहिए या फिर नहीं, कमेंट्स में अपनी राय जरूर बताइएगा। अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो भारत की एक दिग्गज कंपनी Saudi Arabia के अंदर अपने एक नए steel plant को सेटअप करने जा रही है। यहाँ से हम सीधे तौर पर तमाम यूरोपीय देशों को करारा जवाब दे सकते हैं, क्योंकि ये वही यूरोपीय देश हैं जो लगातार भारत की स्टील इंडस्ट्री को टारगेट कर रहे हैं। पहले इन्होंने कार्बन बॉर्डर टैक्स सिस्टम को लागू किया, उसके बाद अभी भी भारत के स्टील को लेकर के अलग अलग ड्यूटीज इंपोज करने में लगे हुए हैं। इसका सीधा इंपैक्ट भारत की स्टील इंडस्ट्री पर देखने को मिल रहा है। लेकिन भारत की जानी मानी कंपनी Essar ग्रुप ने अनाउंसमेंट की है कि वो करीब 4.5 बिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट करके एक low carbon steel plant Saudi Arabia के अंदर सेटअप करने जा रहे हैं। इस नए प्लांट से करीब चार मिलियन टन एक साल में स्टील प्रोडक्शन किया जाएगा और यह नया प्लांट रास अल खैर Saudi Arabia के एक पोर्ट के पास सेटअप किया जाएगा। इस नए प्लांट का उद्देश्य यही होगा कि Saudi Arabia की जो भी डोमेस्टिक डिमांड है स्टील को लेकर के उसे किसी भी हालत में पूरा किया जाए और Saudi Arabia लगातार अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में इन्वेस्टमेंट कर रहा है। नए नए प्लांट सेटअप किए जा रहे हैं ताकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का प्रोडक्शन किया जा सके और स्टील इसमें सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट माना जाता है, जहां पर भारत ने अपनी स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस बना ली है। अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो जापान और यूरोपियन यूनियन से सामने निकल के आ रही है। असल में रिसेंटली जापान और दक्षिण कोरिया ने एक इंपॉर्टेंट मीटिंग की है यूरोपियन यूनियन के साथ, ताकि ये सभी मिलकर के एक सुरक्षा और रक्षा उद्योग बढ़ाने के लिए एक नए डिफेंस पैक्ट को साइन कर सकें। और इस बात का खुलासा भी जापान के मीडिया ने ही किया है। और इस नए पैक्ट के पीछे कारण ये भी बताया जा रहा है कि जिस तरीके से जापान यूरोप या फिर कहें जी सेवन कंट्रीज के प्रेशर में आकर के अलग अलग कंट्रीज पर सैंक्शंस इम्पोज करना शुरू कर चुका है, इससे जो भी शॉर्टेज जापान के अंदर देखी जा रही है उसे पूरा करने के लिए अब उन्हें यूरोपीय देशों का साथ लेना जरूरी है। जैसा कि आप जानते होंगे कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद जापान ने अपनी defense industry को और ज़्यादा मजबूत करना शुरू किया है। हाल ही में जापान ने ब्रिटेन और इटली के साथ मिलकर के एक एडवांस लड़ाकू विमान विकसित करने के लिए इंपॉर्टेंट कॉन्ट्रैक्ट पर भी साइन किया है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने राष्ट्रपति जो बाइडन द्वारा स्थापित की गई US Japan forum on defence industrial cooperation acquisition and sustainment के तहत defense industry को प्रमोट करने के लिए भी नई टॉक को शुरू कर दिया है। इसमें किस तरीके से यूएस नेवी के तमाम हथियार जापान आकर के वहां पर रुकेंगे, उनकी मेंटेनेंस किस तरीके से की जाएगी, नए मिसाइल का प्रोडक्शन, अमेरिका की मिसाइलों का प्रोडक्शन जापान के अंदर किस तरीके से किया जा सकता है, इन सभी चीजों की चर्चा यहीं पर की जाएगी। और अब इससे दुनिया इस बात को समझ चुकी है कि जापान पूरी तरीके से अमेरिका के साथ खड़ा हुआ है। जहां अगली बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है भारत और रूस के बीच से, जहां पर भारत और रूस जल्द ही एक reciprocal exchange of logistic support agreement sign करने वाले हैं और इस चीज को लेकर के रूस ने भारत के साथ होने वाले इस मसौदा लॉजिस्टिक समझौते को मंजूरी दे दी है। और ऐसा पहली बार नहीं है, भारत ने इससे पहले अमेरिका, फ्रांस, दक्षिण कोरिया, सिंगापुर, ऑस्ट्रेलिया, जापान सहित कई देशों के साथ इस तरीके के लॉजिस्टिक समझौते कर रखे हैं। होने वाले इस लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट के एम की बात की जाए तो यहाँ पर मिलिट्री टू मिलिट्री एक्सचेंजेस आसानी से किया जा सकते हैं। इसके अलावा कई प्रकार की military exercise, training, port calls और रेस्क्यू ऑपरेशंस में ये दोनों ही देश एक दूसरे की मदद करेंगे। इसके अलावा कई और सिचुएशन में एक दूसरे के पोर्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं और कई बार अपने आधुनिक से आधुनिक हथियारों की रिफ्यूलिंग जैसे किसी फाइटर जेट या फिर ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की रिफ्यूलिंग को एक दूसरे देश के अंदर आकर के आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर अगर भारत के इंटरेस्ट की बात की जाए तो हमें हिंद महासागर में अपनी पकड़ को मजबूत करना है और रूस आसानी से अपने हथियार यहाँ पर तैनात कर सकता है इसी तरीके के लॉजिस्टिक समझौते के बाद। रिपोर्ट्स के मुताबिक यह समझौता अगले पांच सालों तक वैलिड रहेगा। आगे चल के दोनों ही देश इसे एक्सटेंड करते हैं या फिर नहीं, आने वाले समय में ही पता चलेगा। अगली इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो ये छोटी अपडेट है लेकिन देश हित के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। असल में देश के अंदर जो हमारी MSME industry है उसको अब ग्लोबली किस तरीके से बड़े स्केल पर ले जाया जा सके, इसके लिए गवर्नमेंट ने काम करना शुरू कर दिया है। जल्द ही केंद्र सरकार नए बजट में MSME के लिए कुछ इंपॉर्टेंट और एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए बिल्स ला सकती है। अगर हम MSME की कुछ डिटेल्स की बात करें तो भारत के अंदर करीब 6.4 करोड़ MSME है, जिसमें से करीब 1.5 करोड़ उद्यम पोर्टल पर रजिस्टर कराए जा चुके हैं और इसके अंदर भारतीय श्रम का करीब 23% हिस्सा शामिल है, जो कि भारत की एग्रीकल्चर इंडस्ट्री के बाद दूसरी सबसे बड़ी इंडस्ट्री है। भारत का टोटल एक्सपोर्ट थ्रू MSME करीब 45% है और यहाँ पर हम हाथ से बनी हुई चीज़ें, आयुर्वेद, हर्बल सप्लीमेंट, चमड़े का सामान, ज्वेलरीज और लकड़ी का उत्पादन करके उनके बहुत सारी चीज़ें तैयार करके दुनिया भर में एक्सपोर्ट करते हैं। भारत में इसका मार्केट तो बड़ा नहीं है, लेकिन दुनिया के देशों में भारत की इन चीज़ों की डिमांड बहुत ज़्यादा है। आज वैश्विक स्तर पर MSME के द्वारा बनाई गई चीज़ों का जो मार्केट है वो करीब 340 अरब डॉलर से भी ज़्यादा का है। और अब सरकार ने इस इंडस्ट्री पर बड़ा फोकस किया है जो कि देश की डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी होगा और यहाँ पर हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रोजगार भी दे पाएंगे। अगली और इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो इसराइल और हिजबुल्लाह के बीच जो चल रहा एक साइलेंट वॉर है, ये किसी भी वक्त बड़ा हो सकता है, क्योंकि अब अमेरिका ने भी इसराइल को वार्निंग दे दी है कि अगर वो इस समय भी नहीं रुके और हिजबुल्लाह पर किसी भी तरीके का हमला किया गया तो इसराइल को भारी डैमेज उठाना पड़ सकता है। और ऐसा पहली बार है कि अमेरिका ने खुल करके इस चीज़ को एडमिट किया है। अब जैसा कि आप जानते होंगे कि दोनों ही देश यानी कि इसराइल और लेबनान लगातार एक दूसरे को धमकी देने पर लगे हुए हैं, लेकिन इस बीच अमेरिका ने कहा है कि अगर इसराइल और हिजबुल्लाह के बीच युद्ध होता है तो इसराइल में लगे हुए आयरन डोम सिस्टम भी पूरी तरीके से काम नहीं बच पाएंगे और इसराइल को भारी डैमेज हो सकता है। वहीं दूसरी तरफ इसराइल का कहना है कि हमारा आयरन डोम पूरी तरीके से एक ब्रह्मास्त्र है और किसी भी हमले पर पूरी तरीके से लड़ने के लिए तैयार है। लेकिन रिसेंटली एक काफी बड़ा प्रैक्टिकल किया गया था। अमेरिकी अधिकारियों के मुताबिक आयरन डोम की बैटरी का आकलन किया गया, जहां पर कुछ नकली मिसाइलें यहां पर दागी गई। इसके अलावा कुछ नकली आयरन डोम सिस्टम भी रखे गए और दोनों को आपस में टेस्ट किया गया। कई बार ये एक्सपेरिमेंट पूरी तरीके से फेल होता हुआ नजर आया और कई बार असली मिसाइलों को नकली समझ करके ये डिफेंस सिस्टम रिजेक्ट कर देता है और कई बार नकली मिसाइलों को असली मिसाइल समझ करके रिएक्ट कर देता है, यानी कि इसराइल को भारी नुकसान हो सकता है। और रिसेंटली ईरान ने जो हमले किए थे उसके बाद इसराइल को कितना ज्यादा नुकसान उठाना पड़ा है हम सभी को पता है। एक और इंपॉर्टेंट अपडेट की बात की जाए तो चीन और पाकिस्तान मिलकर के भारत के अंदर आतंकी हमले करने में सबसे बड़े गुनहगार पाए गए हैं। रिसेंटली भारत में लगातार जो आतंकी हमले हुए हैं वहां पर जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है वो सीधे तौर पर चीन से भेजी गई है पाकिस्तान को। इस साल 26 अप्रैल को बारामूला जिले के अंदर मारे गए दो आतंकियों के पास अल्ट्रासेट बरामद हुए हैं। इसके अलावा कई और आतंकी पकड़े गए हैं जिनके पास इसी तरीके की कम्युनिकेशन डिवाइस पाई गई है। अब ये कम्युनिकेशन डिवाइस एक ऐसी डिवाइस है जिसे चीन बड़े लेवल पर बनाता है, लेकिन कुछ गिने चुने देशों को ही इसे सीधे भेजा जाता है और इस डिवाइस का इस्तेमाल इसीलिए किया जाता है ताकि किसी भी सिक्योरिटी एजेंसी से बचा जा सके और खासकर पाकिस्तान का भारत पर हमला भारत की सिक्योरिटी एजेंसी से बचने के लिए किया गया। इस कम्युनिकेशन डिवाइस में किसी भी प्रकार के जीपीएस या फिर कोड डिवीजन मल्टीपल एक्सेस जैसे सिस्टम का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। डायरेक्टली सैटेलाइट और कई फ्रिक्वेंसीज पर ऑपरेट होते हैं जिन्हें डिकोड कर पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है और इससे ये आतंकी कश्मीर में बैठे हुए इनके ही साथियों के साथ मिलकर के कनेक्टिविटी बनाते हैं। उसके बाद भारत के अंदर बड़े हमले करवाए जा रहे हैं और ये डिवाइसेज सीधे चीन से पाकिस्तान भेजी जा रही हैं। चीन की इस हरकत पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। यदि आपको हमारी ये सीरीज पसंद आ रही है तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वंदे मातरम, भारत माता की जय।